हेलो बच्चों, कैसे हो बेटा आप लोग? तो एट्थ क्लास में आज अपन चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट करने जा रहे हैं, कोल and petroleum. ठीक है, तो देखिए आज अपन इसमें पढ़ेंगे Natural sources और इंट्रोडक्शन के बारे में आज अपन इसमें डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Natural sources क्या होते हैं? देखिए, natural resources are the material materials obtained from the nature. ठीक है, नाम से पता चल रहा है Natural sources मतलब कहाँ से हमें मिलते हैं? नेचर से हमें मिलते हैं। ठीक है बच्चे, तो natural resources are the materials obtained from the nature that are used by and usable by the humans. ठीक है, मतलब जो यूज किए जा रहे हैं ह्यूमंस जिनका यूज कर रहे हैं और जो यूज कर सकते हैं, या यूजेबल का मतलब हो गया कि वो ह्यूमंस के लिए यूजफुल हो सकते हैं, तो उनको अपन बोलते हैं क्या? Natural sources. ठीक है, तो natural resources are the materials obtained from the nature, nature से मिलते हैं and that are used by and usable by the humans. ठीक है, तो जो ह्यूमंस यूज कर रहे हैं और उनके लिए यूजेबल हो सकते हैं, तो उनको अपन बोलते हैं Natural sources. क्लियर है? जैसे कि नेचुरल जितनी भी थिंग्स हैं जो ह्यूमंस के लिए यूजफुल है बेटा, वो क्या होती हैं? Natural sources हैं। क्लियर है? तो फिर ये दो टाइप के हो सकते हैं, एक तो इन inexhaustible Natural sources और एक हो सकता है Exhaustible Natural sources. दो टाइप के Natural sources हो सकते हैं। तो उसमें फर्स्ट आ जाता है inexhaustible natural resources. These resources are present in sorry unlimited quantity. ठीक है, इन inexhaustible का मतलब होता है जो कभी भी समाप्त नहीं हो सकते, जो कभी भी एंड नहीं हो सकते। ठीक है, तो उनको अपन बोलते हैं क्या? Inexhaustible. Inexhaustible का मतलब ही होता है कि जो कभी भी लाइफ में जो है, जब तक अर्थ है तो तब तक वो रहेंगे, वो कभी समाप्त नहीं हो सकते। ठीक है, उनको बोलते हैं inexhaustible. जैसे कि आ, जैसे सनलाइट्स हैं, तो सनलाइट जो है वो हमेशा रहने वाली चीज़ है, एयर है, जब तक अर्थ है तब तक ये दोनों चीज़ें रहेंगी, तो इनको बोलते हैं अपन क्या? Inexhaustible, यानी जो कभी भी समाप्त नहीं हो सकते, एग्जॉस्ट नहीं हो सकते, उनको बोलते हैं अपन क्या? Inexhaustible. क्लियर है? तो Inexhaustible Natural sources कौन से होते हैं? इंपॉर्टेंट है। These resources are present in unlimited quantity, बहुत अनलिमिटेड है, मतलब अनलिमिटेड क्वांटिटी में प्रेजेंट है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है, जो कभी भी एग्जॉस्ट नहीं हो सकते। ठीक है, तो उनको बोलते हैं अपन क्या? Inexhaustible Natural sources. जैसे सनलाइट हो गया, एयर हो गया, ये क्या है? Inexhaustible है। सॉइल हो गया, ये सारे क्या होते हैं? Inexhaustible Natural sources होते हैं। क्लियर है? फिर है Exhaustible Natural sources, मतलब कुछ ऐसे रिसोर्सेज भी हैं जो फ्यूचर में जिन जो हैं एग्जॉस्ट हो सकते हैं या फिर ख़त्म हो सकते हैं। ठीक है, जो समाप्त हो सकते हैं, तो इनको बोलते हैं अपन क्या? Exhaustible Natural sources, मतलब जो फ्यूचर में जिनका कहीं ना कहीं जो है जो समाप्त हो जाएंगे किसी टाइम पे, ख़त्म हो जाएंगे, वो होते हैं क्या, exhaustible natural resources. The amount of these resources in nature is limited, मतलब ये लिमिटेड हैं, इनका यूज़ हमें जो है बहुत जो है ध्यानपूर्वक करना चाहिए भाई, ठीक है। इनको ज़्यादा वेस्टेज नहीं करना चाहिए because ये लिमिटेड हैं और they can be exhausted by humans, human activities, मतलब ह्यूमन एक्टिविटीज़ से जो है ये एग्जॉस्ट हो सकते हैं, फ्यूचर में ये जो है एग्जॉस्ट हो जाएंगे। क्लियर है? क्योंकि जिस तरीके से लोग इनका यूज़ कर रहे हैं, जिस तरीके से इनको वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, उस उस अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये जो है फ्यूचर में जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। तो इनको बोलते हैं Exhaustible Natural resources. जैसे कि petroleum हो गया, कोल हो गया, कोल, ठीक है, coal, petroleum, Natural gas, ये सारे क्या होते हैं, Exhaustible Natural resources हैं, ठीक है। कोयले का काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है, petroleum काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, बहुत ज़्यादा इसका जो है यूज़ है, तो इसलिए ये लिमिटेड हैं और ये फ्यूचर में जो है समाप्त हो सकते हैं, एग्जॉस्ट हो सकते हैं, इनको बोलते हैं Exhaustible Natural resources. क्लियर होना चाहिए, इतनी बात आपको क्लियर हुई बेटा। अब देखिए नेक्स्ट है fossil fuels. Important fossil fuels क्या होते हैं ये पूछा जाता है आपसे कि फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं। देखो, coal, petroleum and natural gas were found from the dead remains of the living organisms are called fossil fuels. ऐसे फ्यूल्स, ऐसे जो है ऐसे फ्यूल्स जो जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो डेड जो डेड रिमेन्स हैं उनसे जो फ्यूल्स बने हैं उनको बोलते हैं अपन क्या, फॉसिल फ्यूल्स। क्लियर है? तो coal, petroleum और Natural gas कैसे बने हैं, ये ये जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म के डेड रिमेन्स से जो है बाद में इनका ये बने हैं। कौन? Coal, petroleum and natural gas. Clear है कैसे बने? देखो अब कोयला kese बना है ये हम पढ़ लेते हैं एक बार। नेक्स्ट बच्चों कोल, ठीक है, कोल पढ़ने वाले अब अपन। कोयला क्या होता है इसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे, किस तरीके से इसका फॉर्मेशन हुआ ये भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए, coal is one of the fuels used to cook food, यानी ये कोल जो है हम किस में यूज में लेते हैं बच्चों, खाना पकाने में, ठीक है। फिर है earlier it was used in railway engines to produce steam to run the engine, ठीक है। तो पहले जो है इसका यूज़ किस में किया जाता था, भाप के जो इंजन आते थे, स्टीम इंजन आ जाते आते थे, उनको रन करने में इसका यूज़ किया जाता था, ठीक है। अभी इसको अपन किस में यूज़ में लेते हैं, फूड जो है उसको कुक करने में। पहले इसका यूज़ किया जाता था स्टीम इंजन को रन करने में, अभी जो है और इसका यूज़ किस में आता है, it is also used in thermal power plant to produce electricity, ठीक है। अभी जो है इसका एक और यूज़ जो है बहुत ज़्यादा किया जाता है किसमें, थर्मल पावर प्लांट्स में। थर्मल पावर प्लांट्स क्या होते हैं बच्चों, थर्मल पावर प्लांट जो है उनमें इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन किया जाता है बाय the coal. कोल से जो है पहले तो क्या किया जाता है, पानी भरा होता है बॉयलर में, बड़े बड़े बॉयलर होते हैं, उस पानी को गर्म किया जाता है कोयले से, फिर उसमें से जो पानी में से जो भाप बनती है, स्टीम बनती है, उस स्टीम का यूज़ किया जाता है टरबाइन। एक टरबाइन होता है रोटेटिंग डिवाइस, उसको घुमाने में, और फिर टरबाइन जुड़ा होता है जनरेटर की शाफ्ट से। इस तरीके से जो है जनरेटर फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। तो ये एक प्रोसेस होता है किसमें, थर्मल पावर प्लांट्स में, और इसमें कोयले से जो है वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। तो कोयला काफ़ी ज़्यादा यूज़ आता है यहाँ पे। तो as a fuel to cook food, engines में पहले यूज़ किया जाता था, जो स्टीम इंजन्स आते थे उनमें, और थर्मल पावर प्लांट जो हैं उनमें यूज़ किया जाता है किसका, थर्मल पावर प्लांट्स में भी ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है अभी, ठीक है। एक क्वेश्चन आप ध्यान रखना है यहाँ से, जब स्टीम इंजन की बात हो रही है तो स्टीम इंजन को किसने डिस्कवर किया था, जेम्स वाट ने, ठीक है। जेम्स वाट ने जो है इसको डिस्कवर किया था, ध्यान रखें आप इसको। फिर है <clears throat> story of coal, किस तरीके से कोल जो है उसका फॉर्मेशन हुआ है, तो ये हम जो है जानेंगे इसमें। story of coal का मतलब है किस तरीके से कोल का फॉर्मेशन हुआ है, कोयला किस तरीके से बना है। तो ऐसा माना जाता है कि about 300 million years ago the earth had dense forest in low lying wetland area. जो वेटलैंड एरिया थे उसमें क्या हुआ कि बहुत सारे जो है जंगल थे, बहुत सारे पेड़ थे, डेंस फॉरेस्ट थे, डेंस का मतलब घने जंगल थे, ठीक है। तो उनमें क्या हुआ, due to natural processes like flooding, flooding यानी बाढ़ वगैरह आए होंगे कुछ, तो इससे क्या हुआ कि वो पेड़ पौधे जो प्लांट्स थे वो जो है बरीड हो गए, ठीक है। These forest got buried under the soil, यानी सॉइल के अंदर, मिट्टी के अंदर दब गए, ठीक है। As more soil deposited over them they were compressed, मतलब जैसे जैसे उन पे और लेयर्स आती गई मिट्टी की, वो और ज़्यादा जो है क्या हुए, कंप्रेस हुए, मतलब और उन पे क्या लगा, प्रेशर लगा, ठीक है। Under high pressure and temperature dead plants got slowly converted into coal. इस तरीके से कोयला कोयला जो है बना है, इस तरीके से कोल का फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि पहले क्या था, डेंस जंगल थे, डेंस फॉरेस्ट थे, किस पे, अर्थ पे, और नेचुरल कुछ नेचुरल प्रोसेसेस जैसे कि फ्लडिंग, उसकी वजह से क्या हुआ कि ये बरीड हो गए सॉइल में, और इन पे जो है जो है सॉइल की परत आती गई, लेयर्स आती गई, और ये जो है इसकी वजह से क्या हुआ, हाई प्रेशर क्रिएट हुआ, टेम्परेचर क्रिएट हुआ, जिसकी वजह से ये कन्वर्ट हो गए कोल में, ठीक है। ये आप ध्यान रखेंगे। अब ये जो है आज का question of the day, question of the day आज का क्या है, which metal is best conductor of heat and electricity. इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे दें। कल हमने एक क्वेश्चन किया था क्या कि which micro organism is used in bakery industry, ठीक है, कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म बेकरी इंडस्ट्री में यूज में लिया जाता है to make bread bread and cakes, तो वो था यीस्ट, ठीक है, कौन सा, यीस्ट।
यीस्ट जो है एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, इसका यूज़ किया जाता है यीस्ट पाउडर का किसमें, बेकरी इंडस्ट्री में। क्लियर है। आज का क्वेश्चन क्या है, which metal is best conductor of heat and electricity. तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे देना, और ये आप बिल्कुल स्क्रीनशॉट लें, इसको नोट करें आप लोग, इंपॉर्टेंट है। अब मिलते हैं अगली क्लास में।